नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, DSSSB महाभर्ती परीक्षा जो 2022 में होने वाली है, इसमें आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, बहुत बढ़िया आपको को मैं यहाँ पर बताऊंगा कि जूनियर इंजीनियर section Officer की जो रिक्रूटमेंट निकली है Electrical और सिविल के लिए, इसका exam pattern, syllabus क्या रहने वाला है, कंप्लीट जो है सिलेक्शन प्रोसेस मैं बताऊंगा, तो इसको आप लोगों को ध्यान से देखिएगा। देखिए, जो DSSSB में वैकेंसी जो निकलती है उसका रिक्रूटमेंट फास्ट होता है as comparison to the SSC और रेलवे, और इसमें कटअप भी अगर बाकी एग्ज़ाम की अपेक्षा देखते हैं तो कम जाती है। इसका रीज़न बहुत सारे हैं, तो आप लोग बस ध्यान से देखिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। और देखिए, pdf आपको हमारे इस telegram चैनल पे मिल जाएगी, prepare4naukari official Telegram channel है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और देखिए, कोई भी क्वेरीज होती है तो आप study for Naukri at the rate Gmail dot com पर आप ज़रूर पूछ सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर जो एडवर्टीजमेंट निकली है दो दो हज़ार बाईस के तहत DSSSB में, जिसमें कि जूनियर इंजीनियर Electrical और section Officer Electrical का पोस्ट कोड आठ सौ दो स्लैश बाईस के तहत निकली है। इसमें बहुत सारे वैकेंसी आप देख सकते हैं, नौ डिपार्टमेंट में निकली है और यहाँ पर कुल मिलाकर एक सौ सोलह सीटें हैं। तो इसमें जो है मोस्टली जो है Electrical और उसके अलाइड ब्रांच जो है एलिजिबल्स हैं। Mechanical की दो सीटें हैं, उसमें आप एलिजिबल्स हैं, जो कि Electrical वाले भी एलिजिबल्स हैं। और कुल मिलाकर अनरिजर्व कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं वो ऑल ओवर इंडिया के यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी में ही शामिल होंगे, यानी कि अगर आप बिहार, यूपी, झारखंड के कैंडिडेट हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, बशर्ते आप जो है यूआर से फाइट करने की क्षमता रखते हैं। तो कुल मिलाकर चालीस सीटें हैं, तो ज़रूर फॉर्म भरिएगा। उसके बाद देखिए, सिविल में कुल मिलाकर यहाँ पर अगर बात करते हैं तो पाँच सौ पचहत्तर सीटें हैं। इसका पोस्ट कोड देखिए आठ सौ एक स्लैश बाईस है, एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार बाईस ही है। तो देखिए, कुल मिलाकर अनरिजर्व में इसमें दो सौ सत्तर सीटें हैं, जो कि अदर स्टेट के कैंडिडेट इसी सीट में जो है फाइट करेंगे। और देखिए, इसमें डिपार्टमेंट कुल मिलाकर ग्यारह है। अब देखिए, डिपार्टमेंट को यहाँ पर पोस्ट प्रेफरेंस जो है डालना है, और जो पोस्ट प्रेफरेंस होगा, देखिए आपको ई डॉसियर, यानी कि जब आपको टीयर टू का रिजल्ट आएगा तो यहाँ पर ई डॉसियर के लिए आपको मेल आएगा, मैसेज आएगा, और जो pdf आई उसमें आपको सब कुछ बता दिया जाएगा कि ई डॉसियर आपको सबमिट करना है। जब ऑनलाइन करेंगे तो वहाँ पर भी आपको ई डॉसियर जब रिजल्ट आएगा तभी आपको ओपन होगा। तो ई डॉसियर आपको यानी कि पूरा डॉक्यूमेंट आपको ऑनलाइन सबमिट करना है, तो वहीं पर आपको पोस्ट प्रेफरेंस भी सबमिट करना होगा। पोस्ट प्रेफरेंस उस समय अगर सबमिट करते हैं तो वही फाइनल होगा, आपको जो भी डिपार्टमेंट एलोकेट होगा वही आपका फाइनल होगा। तो पोस्ट प्रेफरेंस आपको अपने हिसाब से इसको सबमिट करना है। अब देखिए, अगर बात करते हैं कि एग्ज़ाम स्कीम क्या होगा, तो देखिए DSSSB में जो अभी वैकेंसी निकली है जूनियर इंजीनियर और section Officer की, इसमें कुल मिलाकर दो टीयर में एग्ज़ाम होगा।
दो टीयर में एग्जाम होगा, जिसमें टीयर वन, तो टीयर वन ये आपको क्वालिफाइंग नेचर का होगा, चाहे आप Electrical के कैंडिडेट हैं चाहे आप सिविल के कैंडिडेट हैं, आपको दो टीयर एग्जाम देना होगा, जिसमें टीयर वन आपको क्वालिफाइंग नेचर का होगा, यानी कि टीयर वन जो होगा वो आपको मेरिट बनाने में हेल्प नहीं करेगी, लेकिन टीयर टू में क्वालिफाई करने के लिए आपको टीयर वन में अच्छा स्कोर करना जरूरी है। तो टीयर वन पे आप लोगों को फोकस रखना होगा और अप्रॉक्सीमेटली 10 से 15 गुना जो है कैंडिडेट को टीयर टू में बुलाया जाता है। तो द, कभी 10 बुला लेते हैं, 10 गुना, कभी 12 गुना, कभी 15 गुना, तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है, टीयर टू के लिए बुलाए जाएंगे। तो अब यहाँ पर अब बात कर लेते हैं, तो इसमें आपको सेक्शन वन में आपको नॉन टेक होगा, सेक्शन बी में आपको जो भी आपको ब्रांच है उसी ब्रांच से क्वेश्चन होंगे हंड्रेड। तो देखिए General Awareness के यहाँ पर आप देखिए जो सौ क्वेश्चन, इसमें आपको टोटल ड्यूरेशन होगा, यानी कि दोनों सेक्शन को सॉल्व करने के लिए दो घंटे का समय मिलेगा, यानी एक सौ बीस मिनट। और टोटल क्वेश्चन होंगे देखिए सौ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे सेक्शन ए में, और सेक्शन बी में आपको सौ टोटल मार्क्स होंगे सौ और इसमें सौ, तो टोटल दो सौ मार्क्स का टीयर वन एग्जाम होगा। और क्वेश्चन भी होंगे दो सौ, दो सौ क्वेश्चन भी होंगे और इसको सोल्व करने के लिए एक सौ बीस मिनट का समय होगा, एक सौ बीस मिनट का आपको समय मिलेगा। अब देखिए इसमें एक खास बात होती है, आपको कट ऑफ क्यों कम जाती है, क्योंकि आपको ये दो सौ क्वेश्चन है उसके दस सेक्शंस बने होंगे, दस इसमें तो सेक्शन ए और सेक्शन बी होगा, इसमें जो है आपको बीस बीस क्वेश्चन का, यानी कि General Awareness के सेक्शन बीस क्वेश्चन होंगे। देखिए सभी जो है यहाँ पर जो general awareness, general intelligence and reasoning, arithmetical and numerical, उसका test of Hindi language, test of English and comprehension, सभी बीस बीस नंबर के होंगे और बीस बीस नंबर का एक एक सेक्शन बना होगा, यानी कि पहले आप बीस क्वेश्चन General Awareness के सबमिट करेंगे, उसके बाद आपको जनरल इंटेलिजेंस का क्वेश्चन खुलेगा और इसको सबमिट करेंगे तभी जो है आपको अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी का क्वेश्चन खुलेगा और दोबारा विजिट नहीं कर सकते, यानी कि एक बार आपको सबमिट अगर कर देते हैं तभी जो है दूसरा खुलेगा और पिछले वाले पर रिविजिट नहीं कर सकते, इसलिए कटअप जो है थोड़ा सा कम जाती है, इसका मेन कारण यही है। और उसके बाद देखिए तो सभी में आपको दो सौ क्वेश्चन है, तो दो सौ क्वेश्चन का दस सेक्शन बना होगा बीस बीस क्वेश्चन का, तो इसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। और देखिए सेक्शन बी में आपको objective type multiple choice question होगा on the subject concern as per the qualification prescribed for the post, तो इसको ध्यान रखिएगा, यानी कि अपना टेक्निकल जो है सौ क्वेश्चन होंगे। तो टीयर वन में I hope आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और देखिए यहाँ पर निगेटिव मार्किंग जो है पॉइंट टू फाइव रखी गई है, यानी कि वन फोर्थ आपको निगेटिव मार्किंग रखी है। पेपर जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, ध्यान रखिएगा पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा। और देखिए जो इसके रिगार्डिंग कट ऑफ है, आपको पेपर है, सब कुछ मैं प्रोवाइड करवाऊंगा, तो इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखना है और टेलीग्राम भी आपको ज्वाइन कर लेना है। अब देखिए आप लोगों के मन में एक सवाल उठता होगा कि इसमें तो syllabus दिया ही नहीं और आप भी syllabus नहीं बता रहे, बस थंबनेल में लिख दिए। तो दोस्तों मैं आप यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ कि आप लोग किसी भी एग्ज़ाम का syllabus उठा लीजिए, जैसे कि एक मोस्ट जो है यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, जैसे कि देखिए सिविल का भी एग्ज़ाम होता है एसएससी जेई का, उसके बाद आपको Electrical का भी एसएससी जेई का होता है, तो उसका syllabus आपको उठाना है और जो तैयारी आप करते हैं, जो स्टैंडर्ड बुक है वही आपको तैयारी करना है। इसके लिए अलग से कुछ भी जो है आपको नहीं करना है। जो आप तैयारी एसएससी जेई के लिए कर रहे हैं वही तैयारी यहाँ पर आपको करना है। बस इसमें जो है नॉन टेक में थोड़ा सा यहाँ पर आपको, जैसे एसएससी जेई का तैयारी कर रहे होंगे तो वहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ जीके और Reasoning आती है, लेकिन यहाँ पर आपको मैथ, हिंदी और इंग्लिश भी आपको इसमें ऐड करना होगा और नथिंग एल्स, इसमें कुछ भी ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक स्टैंडर्ड syllabus आपको एसएससी जेई का फॉलो करना है, उसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पढ़ते रहना है और जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो है प्रैक्टिस करना हो, चाहे आप टेक्निकल के हों मतलब बात करते हो, चाहे नॉन टेक्निकल की बात करते हो, ज़्यादा से ज़्यादा जो है क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए और एग्जाम में देखिएगा आपकी आपका सिलेक्शन जो है निश्चित होगा। अब देखिए टीयर वन एग्जाम जब हो जाएगा, रिजल्ट आएगा, दस से पंद्रह गुना के आसपास जो है कैंडिडेट को टीयर टू के लिए जो है बुलाया जाता है। उसके बाद टीयर टू एग्जाम होगा। अब देखिए सारा खेला जो है आपका सिलेक्शन निर्भर करेगा टीयर टू एग्जाम पे। ये आपको टोटल दो सौ मार्क्स का ही होगा, दो सौ मार्क्स का होगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन इसमें मिलेगा ढाई घंटे का समय। तो देखिए ढाई घंटे का समय यहाँ पर आपको मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला जो पार्ट होगा इसमें जो है आपको सौ मार्क्स के होंगे। तो देखिए सौ मार्क्स के यहाँ पर आपको होंगे। इसमें भी आपको फिर अगेन वही बीस बीस क्वेश्चन का एक पार्ट सबमिट करना होगा, उसके बाद जो है अगला खुलेगा। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो इसमें सौ क्वेश्चन होंगे, तो सौ क्वेश्चन पार्ट वन में होंगे। ठीक, देखिए टाइप ऑब्जेक्टिव टाइप ही एग्जाम होगा, जो यहाँ जो है टीयर टू होगा, पूरा पूरा जो है ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। तो देखिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे covering the entire syllabus of the qualifying subject. तो इंटायर syllabus सभी कुछ इसमें मिक्स होगा, सब कुछ जो है कवर होगा। और अगेन पार्ट टू में भी objective type multiple choice questions होंगे टू इवेल्युएट द, इसमें देखिए अब इसमें देखिए पचास क्वेश्चन है, सौ नंबर का है, तो एक क्वेश्चन आपको दो दो नंबर का है, यानी कि यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन जो है डिफिकल्ट टाइप का आएगा, क्योंकि यहाँ पर अगेन वन फिफ्टी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको कितना, तो 150 मिनट ही दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन का लेवल इसका थोड़ा सा जो है हैवी होगा, जिसमें लिखा भी है कि objective type multiple choice question होगा to evaluate the ability of for application of the concept, problem solving capacity, यानी कि न्यूमेरिकल भी इसमें अच्छे खासे होंगे, ability to comprehend context and apply theoretical aspects ETC। तो इसमें आपको पूरा जो है आपको नॉलेज टेस्ट होगा। तो आपको यहाँ पर जो है आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। टोटल जो है आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, दो सौ मार्क्स के होंगे और इसी पे आपका पूरा सिलेक्शन जो है निर्भर करेगा। और syllabus अगेन वही आपको प्रैक्टिस करना है, बस इसमें थोड़ा सा न्यूमेरिकल पे आपको ध्यान देना होगा और आपको वही तैयारी जैसे टीयर वन में करेंगे उसी तरह से टीयर टू का भी आप लोग करते रहेंगे। लेकिन इसमें पूरा जो है syllabus आपको, जैसे कि Electrical में बहुत सारे जो है ब्रांचेस एलिजिबल हैं, तो उसमें आपको पूरा syllabus जो है कवर करके जाना होगा। और देखिए जो पेपर होगा बाईलिंगुअल होगा, हिंदी इंग्लिश होगा, लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज सिर्फ इंग्लिश में होगा, ये आपको ध्यान रखना होगा।
Board website दो to detail syllabus in respect of the tier one and tier two. और देखिए syllabus जैसे ही आती है पूरा डिटेल में आपको मैं यहाँ पर सूचित कर दूंगा, ऐसे आप वेबसाइट पे भी जाके आप चेक कर सकते हैं। और देखिए टीयर वन जो है क्वालिफाइंग नेचर का है जैसा कि मैंने बताया। और यहाँ पर evaluation of the tier one will be undertaken based on the cumulative marks of the section one and two, तो ये आपको ध्यान रखना है। Evaluation of the tier two examination will be undertaken, तो part one and part two होगा। इवेल्यूशन का कोई भी यहाँ पर री इवेल्यूशन का कोई भी यहाँ प्रोसेस नहीं है। और यहाँ पर देखिए नेगेटिव मार्किंग टीयर वन और टीयर टू दोनों के लिए पॉइंट टू फाइव मार्क्स रहेंगे, तो इसको आप लोगों को ध्यान रखना होगा। मल्टीपल चॉइस ही क्वेश्चन रहने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पर एक मिनिमम कट ऑफ जो है रहती है, जिसे मान लीजिए कि यहाँ पर पाँच सौ पचहत्तर सीट निकली है, पाँच सौ पचहत्तर सीट निकली है सिविल के लिए। अगर मान लीजिए कि चालीस परसेंट अनरिजर्व का कट ऑफ मिनिमम निर्धारित है D S S D triple S B की तरफ से चालीस परसेंट मिनिमम, यानी कि दो सौ नंबर का एग्जाम होगा तो मिनिमम जो है आपको अस्सी मार्क्स लाने होंगे। मान लीजिए कि इसमें से तीन सौ कैंडिडेट ही अस्सी मार्क्स सिर्फ क्रॉस कर पाए टीयर टू में, तो सिर्फ तीन सौ का ही सिलेक्शन होगा, इनका सीट जो है बचा। ऐसा नहीं है कि ये सत्तर नंबर कट ऑफ कम कर देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। तो आपको मिनिमम कट ऑफ आपको पार करना ही होगा। उसके अलावा जो है आप जो भी बोर्ड डिसाइड करती है कट ऑफ कितना जो है जाएगा वो उस पर डिसाइड होता है। तो जनरल और ई डब्ल्यू एस के लिए चालीस परसेंट जो है कट ऑफ जाएगी। ओ बी सी के लिए दिल्ली, देखिए ओ बी सी सिर्फ रिजर्वेशन दिल्ली वालों को मिलेगा, पैंतीस परसेंट इसमें नंबर लाना होगा। S C S T P H P W D के लिए तीस परसेंट और एक सर्विसमैन अगर हैं तो पाँच परसेंट रिलैक्सेशन मिलेगा जो है अपने जो है कैटेगरी के अलावा, लेकिन तीस परसेंट से ज़्यादा आपको जो है कम नहीं जाएगा, यानी कि मिनिमम जो है तीस परसेंट एक सर्विसमैन को आपको लाना ही होगा। तो दोस्तों देखिए पूरा कुछ मैंने बता दिया है। I hope आपको सभी जो है डाउट क्लियर हो गई होगी रिगार्डिंग क्या syllabus रहने वाला है, क्या exam pattern है, क्या पढ़ना है, आपको पूरी जानकारी मिल गई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और देखिए वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। सो थैंक यू गाइज, इस वीडियो में इतना ही।